नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, chanakya niti Chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। Chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए Chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, chanakya niti में कई ज्ञान की बातें औरतों के लिए भी बताई गई हैं। ऐसे में एक शादीशुदा महिला को भूल कर भी इन तीन चीज़ों को कभी नहीं पहनना चाहिए, नहीं तो आप अपने पति की मृत्यु का कारण बन सकती हैं। दोस्तों, आपको बता दें, आज के आधुनिक दौर में शादीशुदा महिलाएं कई ऐसी चीज़ों को पहन लेती हैं जिसके बारे में उन्हें पता तक नहीं होता। यहाँ तक कि शास्त्रों में भी ऐसा नहीं लिखा होता कि कुछ भी पहन लिया जाए। ऐसे में उनके जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, यहाँ तक कि परिवार, रिश्ते और पति की जान पर भी आ जाती है। तो ऐसे में आइए जानते हैं आखिर वो तीन चीज़ें ऐसी कौन सी हैं जो महिलाओं को कभी नहीं पहननी चाहिए, नहीं तो कुछ अनिष्ट भी हो सकता है। तो चलिए जानते हैं। और हाँ, वीडियो के अंत में हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताएंगे जो लगभग सभी महिलाएं पहनती ही हैं। नंबर एक, दोस्तों शास्त्रों में स्पष्ट बता दिया गया है कि किसी भी शादीशुदा महिला को एकदम सफ़ेद रंग का वस्त्र कभी नहीं पहनना चाहिए। ऐसा करने से आपके मान सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। आपको बता दें, आजकल के फैशन के युग में महिलाएं सुंदर दिखने के लिए कई सारी ऐसी हदें पार कर देती हैं जिसके बारे में सोचना भी पाप के बराबर है। वास्तुशास्त्र के अनुसार किसी भी शादीशुदा महिलाओं को एकदम सफ़ेद रंग की साड़ी या सूट कभी नहीं पहनना चाहिए। इसके पीछे का कारण यह है कि सफ़ेद रंग की साड़ी को पहनने से पतिव्रता धर्म बिल्कुल खत्म हो जाता है और उनके रिश्तों में नकारात्मक ऊर्जा का आगमन हो जाता है, क्योंकि यह लिबास विधवा होने का है। ऐसे में आप पति की मृत्यु का कारण बन सकती हैं, इसीलिए हो जाएं सावधान। और वहीं आप अगर सफ़ेद रंग का वस्त्र पहनना चाहती हैं तो ऐसा पहने जिसमें कुछ और भी होना चाहिए, लेकिन एकदम सफ़ेद रंग का कपड़ा कभी नहीं पहनना चाहिए। और हाँ, लड़कियां सफ़ेद कपड़ा पहन सकती हैं।
नंबर दो, दोस्तों इस आधुनिक दौर में महिलाएं सुंदर दिखने के लिए पैरों में सोने की पायल पहन लेती हैं, जो कि शादीशुदा महिलाओं के लिए पूरी तरह से अशुभ माना जाता है। पैर में सोने से बनी हुई चीज़ों को पहनने से कुबेर महाराज का अपमान होता है, जिसके कारण आपके परिवार से रिश्ते टूट सकते हैं और कई सारी परेशानियों का आगमन भी हो सकता है। इसलिए सोने को पैर में कभी ना पहने। पैरों में सोना पहनने से पाप लगता है, इसलिए हो जाएं सावधान। नंबर तीन, दोस्तों सिंदूर और मंगलसूत्र का महत्व तो बहुत अधिक है। हिंदू धर्म के अनुसार सिंदूर और मंगलसूत्र के बिना शादी अधूरी मानी जाती है। आपको बता दें, ये तो सभी लोग जानते हैं, हिंदू महिलाओं के लिए सिंदूर सुहाग की निशानी होती है। जो महिला विवाहित होकर भी सिंदूर ना लगाए तो दुनिया का सबसे बड़ा पाप माना जाता है और आपके पवित्र रिश्ते को कोई और व्यक्ति उसका नाम दे सकता है, इसलिए मांग में सिंदूर होना आवश्यक है। वहीं मंगलसूत्र का भी बड़ा महत्व है। सोना और पीतल भले ही ना लगा हो, लेकिन पीले धागे में काले मोती जरूर होने चाहिए। दोस्तों NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.